यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दैहिक रूप से हर एक मनुष्य आत्मा के अनेकानेक संबंध हैं, परंतु आत्मा के सर्व संबंध केवल एक परम पिता परमात्मा के साथ हैं। परमात्मा आत्मा का न केवल मात पिता बंधु सखा शिक्षक व गुरु हैं, अपितु आत्मा रूपी सजनी के सच्चे व सदा काल के साजन अथवा पति भी हैं। उस पतियों के पति परमेश्वर की सच्ची सजनी के सच्ची सुहागिन की सभी निशानियां क्या हैं, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 28 अप्रैल 77 के महावाक्यों पर और इसका टॉपिक है सदा सुहागिन की निशानियाँ। परमात्मा हमें कहते हैं कि परमात्मा बच्चों के सुहाग और भाग्य को देख रहे हैं। सुहाग का तिलक और भाग्य का लाइट का क्राउन ताज और तिलकधारी अर्थात सुहाग और भाग्य वाले। भाई साहब, यहाँ सुहाग से क्या तात्पर्य है और भाग्य कौन सा है और कौन सा ताज है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सर्व आत्माओं के पिता भी हैं और कहते हैं, हे आत्माएं, तुम्हारे सर्व संबंध एक मेरे से हैं। तो लौकिक जीवन के अंदर जैसे पति पत्नी के संबंध, बाप बेटे के संबंध, अन्य अलग-अलग संबंध हैं, ऐसे ही परमात्मा के साथ हम आत्माओं के सर्व संबंध हैं।
जी।
और जब आत्मा रूपी सजनी अपने पिता परमात्मा को साजन के रूप में याद करती है तो जैसे वो सदा सुहागिन है।
जी।
तो जब आत्मा का तिलक, आत्मिक स्वरूप का तिलक स्मृति में रहता है कि मैं आत्मा हूँ और सर्व संबंधों से मेरा एक पिता परमात्मा है, तो जैसे वो तिलक आत्मा का लगा हुआ है। जैसे सुहागिन उसको कहते हैं जिसके मस्तक पर सदा तिलक होता है, मांग सदा भरी रहती है, उसको सुहागिन माना जाता है।
जी।
अगर पति किसी कारण से छूट गया, शरीर छूट गया या संबंध विच्छेद हो गया, तो उसको सुहागिन नहीं माना जाता।
जी।
यहाँ पर जब आत्मा का परमात्मा के साथ सच्चा दिल का संबंध जुट जाता है तो वो परमात्मा अविनाशी है।
इसलिए परमात्मा अपने बच्चों को कहता है, आप बच्चे सदा सुहागिन हो, आपका सुहाग कभी ख़त्म ही नहीं होता, इसलिए आत्मा का तिलक सदा लगा ही रहे।
हम्म। हम्म।
तो एक है सुहाग और दूसरा है भाग्य। भाग्य की निशानी ताज है, जैसे राजाई जिसको प्राप्त होती है कहते बड़ा भाग्यवान है।
हम्म।
तो जो भाग्यवान आत्माएं हैं उनके ऊपर जैसे एक लाइट का क्राउन है, ताज है। तो संगम युग पर हम सब बच्चे जब परमात्मा पिता के साथ अपने सब संबंध जोड़ लेते हैं तो हम सदा सुहागिन और सदा भाग्यवान बन जाते हैं।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि सदा सुहाग की निशानी है अविनाशी स्मृति का तिलक, सदा भाग्य की निशानी है पवित्रता, और बाप द्वारा सर्व प्राप्तियां अर्थात लाइट का क्राउन।
वास्तव में हमें कोई स्थूल में तिलक लगाने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
ये हमारा तिलक अविनाशी स्मृति का है। अगर हमें सदा उसकी स्मृति रहती है तो जैसे तिलक लगा हुआ है, अर्थात परमात्मा की सदा स्मृति में रहती हैं, उनको ये अविनाशी तिलक आत्मिक स्मृति का लगा हुआ है।
हम्म।
और भाग्य पवित्र आत्माएं जो पवित्रता को धारण करती हैं, तो पवित्रता का एक सुंदर क्राउन हमारे मस्तक पर आ जाता है। तो भाग्य की निशानी क्राउन दिखाते हैं, ताज दिखाते हैं, और सुहाग की निशानी मस्तक पर तिलक दिखाते हैं।
बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि स्मृति कम तो तिलक भी स्पष्ट चमकता हुआ नहीं दिखाई देगा। चमकता हुआ तिलक सदा बाप के साथ रहने के सुहाग की निशानी है। ऐसी सुहागिन तिलकधारी व सदा सुहागिन होने के कारण सदा विश्व के आगे श्रेष्ठ अर्थात ऊंच आत्मा दिखाई देती है।
लौकिक जीवन में भी जो सदा सुहागिन है, जिसका पति के साथ सच्चा संबंध जुटा हुआ रहता है, उसकी ही याद रहती है, उसके कदम पर कदम रख करके वो चलती है।
जी।
तो लोग उसको बड़ा भाग्यवान समझते हैं कि किस कैसा इनका अच्छा संबंध है, कितना प्यार से आपस में मिल करके साथ रहते हैं, साथ निभाते हैं, सेवा में भी एक दूसरे के मददगार होकर के रहते हैं, तो उनको बहुत भाग्यवान की रीति से लोग देखते हैं।
जी।
परमात्मा भी कहते हैं जो मेरे बच्चे सदा परमात्मा स्मृति में रहते हैं उनका ये तिलक चमकता है, दिखाई देता है कि तुम्ही से खाऊं, तुम्ही से बैठूं, तुम्ही से सब संबंध निभाऊं, एक से सुनना, एक की सुनाना। जब इतना प्यारा संबंध परमात्मा के साथ हमारा जुट जाता है, तब विश्व की आत्माओं के लिए हम बहुत ऊंची नज़र से, लोग हमें बहुत ऊंची नज़र से देखते हैं और वैसा ही सम्मान देते हैं कि इन आत्माओं का संबंध परमात्मा के साथ डायरेक्ट जुटा हुआ है। तो हम सुहागिन आत्माएं जो हैं, सदा परमात्मा की स्मृति में रहने वाली हैं, उनका संबंध ऐसा परमात्मा के साथ अटूट है जो लोग देख करके प्रसन्न होते हैं कि ऐसा भाग्य कि एक साथ उठना बैठना खाना पीना, जैसे परमात्मा में ये आत्माएं समाई हुई हैं, तो वो भाग्य उनको अनुभव होने लगता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
परमात्मा कहते हैं कि जैसे लौकिक रूप में भी सुहागिन को श्रेष्ठ नज़र से देखते हैं और हर श्रेष्ठ कार्य में सुहागिन को ही आगे रखते हैं। अगर सुहाग गया तो संसार गया, ऐसे लौकिक में भी माना जाता है। इसी प्रकार अलौकिक जीवन में भी हर आत्मा एक साजन की सजनी है, अर्थात सुहागिन है। सदा अपने सुहाग के तिलक को देखते हो, सदा एक की ही लगन में मगन रहने की निशानी स्मृति का तिलक अर्थात सुहाग का तिलक है। अगर तिलक मिट जाता है तो गोया अपने सुहाग को मिटा देते हैं।
वास्तव में लौकिक में जो सदा सुहागिन होती है, बहुत समय तक एक संबंध चलता रहता है एक के साथ, तो उस संबंध में बहुत वो सुहागिन को हर कार्य में, हर अच्छे काम में आगे रखा जाता है। लेकिन अगर अचानक कोई कारण से सुहाग चला जाता है, माना पति की मौत हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसको बहुत गलत नज़र से लोग देखने लगते हैं, फिर समझते हैं विधवा हो गई और उससे नफरत भी करने लगते हैं। वास्तव में आजकल कलयुग के अंदर तो चलते चलते किसी का भी सुहाग कभी भी चला जाता है। कलयुग है, अकाले मृत्यु है, हो रही है। परमात्मा कहते हैं आप बच्चे जिन आत्माओं का सदा सुहाग है, अविनाशी सुहाग है, क्योंकि परमात्मा कभी अकाले मौत होती नहीं, वो तो अजर अमर अविनाशी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उसके हम सब बच्चे हैं और उसी से हमारे सर्व संबंध हैं, इसलिए हम सब सदा सुहागिन हैं।
हम्म।
एक परमात्मा की स्मृति का अगर तिलक लगा हुआ है तो, लेकिन परमात्मा यहाँ कह रहे हैं अगर आपकी स्मृति का तिलक मिट जाता है, मान लो भूल जाते हो, तो जैसे सुहाग को गंवा देते हो।
हम्म। हम्म।
सुहाग कहीं जाता नहीं है, वो तो अजर अमर अविनाशी है, लेकिन आपका संबंध विच्छेद हो जाता है।
हम्म।
तो इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं ये स्मृति का तिलक सदा चमकता हुआ रहे, तो परमात्मा की याद बनी है तो माना उसके साथ का अनुभव हो रहा है।
बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि अपने आप से पूछो, मैं सदा सुहागिन हूँ। सदा सुहागिन एक श्वास व एक पल भी साथ नहीं छोड़ती है। सदा सुहागिन के मन के बोल हैं, साथ रहेंगे, साथ जाएंगे, साथ मरेंगे।
परमात्मा हम सबको ये बहुत अच्छी स्मृति दिलाते हैं, क्योंकि निरंतर योगी बनने वाली आत्मा, इसको दूसरे शब्दों में कहते हैं साथ रहेंगे, साथ जाएंगे, साथ ही चलेंगे। तो ये वास्तव में एक हमारी आंतरिक स्मृति ही है, याददाश्त है, परमात्मा के साथ सर्व संबंध है, तो उसके सिवाय और कहीं बुद्धि नहीं जा सकती।
जी।
एक के साथ सब संबंध जो निभाने वाली आत्माएं हैं वो सदा सुहागिन है। अगर कहीं भी बुद्धि चली जाती, इधर उधर भटक जाती, किसी देहधारी में चली जाती या परमात्मा की स्मृति विस्मृति में जा चले जाते, तो परमात्मा कहते आपका सुहाग खत्म हो जाता है।
हम्म।
इसलिए सोते उठते बैठते खाते हर पल उसका साथ बना रहे, क्योंकि एक ऐसी सूक्ष्म शक्ति है, जितना उसके साथ हमारा दिल का जिगरी प्यार है, तो प्यार के कारण वो संबंध सदा बना हुआ है। कहीं भी हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो वो स्थूल में भले दिखाई नहीं देता, साकार शरीर नहीं उसको, निराकार रूप में है, लेकिन उसको हम सदा अपने साथ रख सकते हैं।
हम्म। जी।
तो परमात्मा हम सबको उस रूप से निरंतर योगी बनने की एक बड़ी सहज विधि बता रहे हैं कि अगर आप सदा सुहागिन बन करके साथ रहते हो, माना ये योग आपका जुटा हुआ है।
जी। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि सदा सुहागिन के नयनों में, मुख में साजन की सूरत और सीरत समाई हुई होती। कानों में उनके बोल ही सदा सुनने में आते हैं। जैसे भक्ति में अनहद शब्द सुनने के अभ्यासी होते हैं, बहुत प्रयत्न के बाद एक बार भी अगर शब्द सुनाई देते तो अपनी भक्ति को सफल समझते हैं। यह सब भक्ति की रीति रस्म इस समय के प्रैक्टिकल लाइफ यानी व्यावहारिक जीवन से कॉपी की है।
वर्तमान समय जितना परमात्मा के साथ हमारा अटूट प्यार है, तो उसी के आवाज़, उसी के शब्द जैसे कानों में गूंजते रहते हैं, क्योंकि परमात्मा हम सबको ऐसा ज्ञान दे रहे हैं, ऐसी समझ दे रहे हैं, अगर उसका हम चिंतन करते हैं तो उसके सिवाय और कुछ अच्छा ही नहीं लगता। तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि जब भक्ति के अंदर अनाहत शब्द सुनना चाहते हैं, कोई शब्द कानों में पड़े, भगवान की आवाज़ को सुनाई दे, लेकिन संगम युग पर तो हम सबका भाग्य है जो उनके कान, उनके ही शब्द हमारे कानों में जा रहे हैं, उनके ही बोल जो हमने सुने हैं वही हम मुख से रिपीट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो वो जो परमात्मा के साथ संगम पर हम सबने सब संबंधों से उनका अनुभव किया है, भक्ति काल के अंदर उसी की यादगार बनी हुई है और उसके कारण भक्त अनाहत शब्द परमात्मा की आवाज़ सुनना चाहते हैं।
जी। हम्म।
तो संगम पर ये अनुभव हम सबको करना है कि एक की ही आवाज़ कानों में जाए और वो जो कानों में आवाज़ जाए, भगवान के महावाक्य जो हम सुने, वही मुख से वर्णन करें।
परमात्मा कहते हैं कि सदा सुहागिन अर्थात जिनके कानों में अनादि महामंत्र मन्मनाभव का स्वर गूंजता रहेगा, सदा यह अनुभव करेंगे कि बाप यह महामंत्र बार बार सुनाते हुए स्मृति दिला रहे हैं। चलते फिरते यही अनहद अर्थात अविनाशी बोल बाप के सम्मुख सुनने का अनुभव करेंगे और कोई भी आत्माओं के बोल सुनते हुए भी नहीं सुनेंगे।
परमात्मा महावाक्य जो हम सब सुनते हैं, एक ही महावाक्य में रोज कम से कम पाँच बार, दस बार, बच्चे मन मना भव, तो मुझे याद करो, अपने को आत्मा निश्चय करके मुझे याद करो। तो जो रोज इन महावाक्यों की स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, उनके अंदर से आवाज़ आती रहती है कि मन मना भव, परमात्मा मुझे सन्मुख कह रहे हैं, तो मुझे याद करो और कहीं भी तुम्हारी बुद्धि जानी नहीं चाहिए।
जी।
तो परमात्मा कहते जो सदा सुहागिन माना जिनका सदा परमात्मा के साथ अटूट संबंध है, उनको ये आवाज़ बार बार अंदर अंदर गूंजती रहेगी। भगवान मुझे कह रहा है, सन्मुख कह रहे हैं, बच्चे मुझे याद करो, मेरे सिवाय और कहीं भी तुम्हारी बुद्धि न जाए। वास्तव में मनमना भव का अर्थ ही है मन मेरे में लगाओ।
जी।
तो परमात्मा में मन लगा रहे, उसकी याद बनी रहे, ये महामंत्र कानों में गूंजता रहे तो कहेंगे ये आत्मा सदा सुहागिन है।
सब सुनते हुए भी ना सुने, इसका क्या अर्थ है?
कई बातें ऐसी होती हैं जो अवॉइड की जाती हैं, सुनाई देती हैं, लेकिन मेरे काम की नहीं है तो उस पर अटेंशन नहीं देना।
जी। जी।
अगर हमने अटेंशन दिया तो बुद्धि उधर भटक जाएगी।
हम्म हम्म।
तो परमात्मा कहता है कि कई बार सुनना पड़ता है, लेकिन जैसे हम सुनते भी नहीं सुन रहे हैं क्योंकि हमारे काम की नहीं है, उसका मेरे पास उसका हल भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई लोग ऐसी ऐसी बातें सुनाने आते हैं, सुनाते हैं आकर के, जो वास्तव में उसका हम कोई समाधान नहीं कर सकते।
हम्म।
सुनना पड़ता है उनको रिस्पेक्ट देने के लिए, लेकिन ऐसे सुने जैसे हम सुन ही नहीं रहे, तब उसको लगेगा कि सुनाने से इसका कोई फ़ायदा नहीं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। सुनना तो एक परमात्मा के महावाक्य ही है, वही मेरे कानों में जाए तो हम सदा सुहागिन हैं। अगर हम व्यर्थ बातें इधर उधर की परचिंतन वाली, ये ऐसे करता है वो ऐसे करता है, उसने ये किया, कोई ना कोई कुछ ना कुछ सुना देते हैं और उसको हम सुन लेते हैं, उसके अनुसार अगर हम अपना दृष्टिकोण बना लेते हैं तो जैसे हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है, हमारा संबंध परमात्मा से टूट रहा है, उन आत्माओं की स्मृति बनी हुई है, तो ये सदा सुहागिन की निशानी नहीं।
हम्म। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं बस तुम ही से बोलो, तुम ही से सुनो व तुम्हारा सुनाया हुआ ही बोलो। ऐसी स्टेज सदा सुहागिन की ही होती है। ऐसे सदा सुहागिन संकल्प में भी अन्य आत्मा प्रति एक सेकंड भी स्मृति में नहीं लाएगी, अर्थात संकल्प में भी किसी देहधारी के झुकाव में नहीं आएगी। लगाव तो बड़ी बात है, झुकाव भी नहीं।
ये बुद्धि का कनेक्शन।
वर्तमान समय आत्माएं अपना प्रभाव डालती हैं। जब किसी आत्मा का प्रभाव पड़ जाता है तो उसकी तरफ झुकाव होता है। पहले झुकाव होता है कि बहुत अच्छी है, बहुत स्नेही है, बहुत सहयोगी है, इसके बोल बड़े मीठे हैं, इसकी दृष्टि बहुत अच्छी लगती है। इस प्रकार से आत्मा की तरफ झुकाव होता है और जब झुकाव होता है तो उसके बाद लगाव शुरू हो जाता है। परमात्मा कहते हैं जो सदा सुहागिन है, उनके अंदर यही रहता है, एक के सिवाय मेरा कोई नहीं है, उसके बोल ही मैं कानों में जाएं और जो हमने परमात्मा के बोल सुने हैं वही मैं दूसरों को सुनाऊं, किसी की सुनी सुनाई बातों को मैं न सुनाऊं, एक वही बोल बोलूं जो परमात्मा के महावाक्य हमें सुनाई दिए हैं।
जी।
तो इसलिए ध्यान देने की आवश्यकता है। वैसे लौकिक जीवन में भी जो पतिव्रता नारी होती है, जिसको परमात्मा सुहागिन शब्द दे रहे हैं, वो पतिव्रता नारी है। कहते हैं उस नारी की कहीं पर भी किसी पर पुरुष की तरफ आंख नहीं जाती।
जी।
यहाँ पर भी अगर परमात्मा से हमारे सर्व संबंध हैं तो कोई देहधारी की तरफ हमारा लगाव झुकाव नहीं होना चाहिए। अगर संकल्प में भी कोई आत्मा आकर्षित कर रही है, माना हमारा सुहाग टूट रहा है, हम पतिव्रता का टाइटल नहीं ले सकते।
जी।
तो संगम युग पर पतिव्रता और पिताव्रता, एक के सिवाय और दूसरा कोई नहीं, इतना परमात्मा के साथ हमारा अटूट प्यार हो। तुम्ही से सुनूं, तुम्ही से बोलूं, तुम्हारा ही सुनाया हुआ सुनाऊं, ये जो अंदर की स्मृति वो तभी हो सकती है जब बहुत जिगरी एक के साथ सच्चा प्यार है।
हम्म।
अगर किसी देहधारी की तरफ जरा भी लगाव झुकाव हो गया तो आत्मा खींच लेगी और हम परमात्मा से विमुख हो जाएंगे।
परमात्मा कहते हैं कि जैसे लौकिक जीवन में भी पर पुरुष प्रति संकल्प करना व स्वप्न में भी आना सुहागिन के लिए महापाप गिना जाता है, ऐसे ही अलौकिक जीवन में भी अगर संकल्प मात्र भी, स्वप्न मात्र भी कोई देहधारी तरफ आत्मा झुकाव हुआ तो सदा सुहागिन के लिए महापाप गिना जाता है। तो सदा सुहागिन अर्थात एक बाप दूसरा न कोई, ऐसे सुहाग का तिलक लगा हुआ है, माया तिलक मिटा तो नहीं देती।
इस समय इस संबंध में इतने अटूट बनना, इतना पक्का बनना है जो उसके सिवाय स्वप्न में भी कोई ना आए। आजकल की कलयुगी दुनिया की तमो प्रधानता के बीच में ऐसे पवित्र युगल भी बहुत कम मिलते हैं जिनकी कहीं पर भी दृष्टिवृत्ति न जाए।
परमात्मा हम सबको अपने साथ सब संबंध जुड़ा करके इस संगम पर, इस संबंध में बहुत मजबूत बना रहे हैं, क्योंकि आत्मा को संपूर्ण पावन बनाना है।
जी।
जब तक हम परमात्मा के साथ इस संबंध से जुड़े हुए नहीं हैं, जब तक हमने उसको अपना पतियों का पति नहीं समझा, आत्मा का साजन नहीं समझा, तब तक कोई न कोई देहधारी आत्मा अपनी तरफ आकर्षित कर सकती है।
हम्म।
और स्वप्न में भी अगर कोई देहधारी की याद आती है तो जैसे हमारी पवित्रता खंडित होती है। तो पवित्र बनाने के लिए, संपूर्ण पावन बनाने के लिए परमात्मा ये महावाक्य उच्चारण कर रहे हैं। किसी भी देहधारी में कोई कितना भी अच्छा क्यों न हो, कोई कितना भी स्नेही सहयोगी क्यों न हो, आपकी बुद्धि उनकी तरफ आकर्षित नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
एक के सिवाय एक बाबा दूसरा न कोई, मेरा तो एक, हम कहते हैं मुख से, लेकिन कहीं न कहीं कोई न कोई देहधारी अगर मुझे खींच रहा है, आकर्षित कर रहा है, मेरा, मेरी पवित्रता खंडित हो रही है।
संबंध सभी से रखना है, सेवा का संबंध, परंतु किसी के प्रति विशेष लगाव व झुकाव या आकर्षण में नहीं आना है।
बात वही है कि हमारे पवित्र विचारों का कहीं भी खंडन न हो।
जी। जी। परमात्मा कहते हैं कि सदा सुहाग के साथ सदा भाग्य, सिर्फ सुहाग नहीं लेकिन भाग्य भी, अर्थात भाग्यवान हो। सदा भाग्यवान की निशानी है लाइट का क्राउन। जैसे लौकिक दुनिया में भाग्य की निशानी राज्य अर्थात राजाई होती है और राजाई की निशानी ताज होता है, ऐसे ईश्वरीय भाग्य की निशानी लाइट का क्राउन है। उस ताज की प्राप्ति का आधार है प्योरिटी और सर्व प्राप्ति। संपूर्ण प्योरिटी अर्थात मनसा में भी किसी एक विकार का अंश भी ना हो, और सर्व प्राप्ति अर्थात ज्ञान, सर्वगुण और सर्वशक्तियों की प्राप्ति। अगर कोई भी प्राप्ति की कमी है तो लाइट का क्राउन स्पष्ट दिखाई नहीं देगा।
संगम युग पर हम सबको परमात्मा से सर्व प्राप्तियां हो रही हैं और जितना हम उनकी याद में रहते हैं उतनी आत्मा प्योर पवित्र बनती जाती है।
जी।
तो भाग्यवान आत्मा वही है जिसके मस्तक पर चारों ओर पवित्रता का लाइट का क्राउन है। माना मन वचन कर्म में कोई भी इम्प्योर संकल्प जिसके पास नहीं आते, वो भाग्यवान आत्माएं हैं।
जी।
और दूसरा प्राप्ति संपन्न है। तो परमात्मा हम सबको राजाई से भेंट करके बता रहे हैं, जैसे राजा लोग भाग्यवान माने जाते हैं। भाई इनके पास बहुत राजाई ठाट है, सब कुछ इनको प्राप्त है। तो एक तरफ प्राप्तियों से संपन्न है और दूसरी तरफ उनके सिर पर ताज है।
जी।
तो परमात्मा हम सबको इस समय भाग्यवान तभी कह रहे हैं, तुम आत्माएं जिनके चारों ओर मस्तक के ऊपर लाइट का क्राउन है, बहुत सुंदर ताज है और साथ साथ ज्ञान, गुण, शक्तियाँ सर्व प्राप्तियों से तुम आत्माएं इस समय संपन्न हो, भरपूर हो।
जी।
तो इसलिए भाग्यवान हो और भाग्य के साथ साथ सुहाग है, परमात्मा आपके सदा साथ है।
हम्म। बिल्कुल। और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि अगर कोई भी प्राप्ति की कमी है तो लाइट का क्राउन स्पष्ट दिखाई नहीं देगा। अपवित्रता और अप्राप्ति के बादलों में छिपा हुआ दिखाई देगा। स्वयं को सदा आत्मिक लाइट रूप अनुभव नहीं करेगा। कर्म में भी अपने को लाइट महसूस नहीं करेगा। बार-बार मेहनत के बाद व अटेंशन रखने के अभ्यास के बाद अल्प समय के लिए स्वयं को डबल लाइट अनुभव करेगा। जैसे ही सोचेगा कि मैं आत्मा लाइट हूँ तो आत्मा के बजाय शरीर अर्थात देह अपने को अनुभव करेगा।
किसी भी प्रकार की अप्राप्ति है या अपवित्रता है, तो अपवित्रता और अप्राप्ति एक बोझ है।
जी। जी।
परमात्मा कह रहे हैं कि जितना आप अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित होंगे उतना आपके ऊपर डबल लाइट का क्राउन आएगा।
जी।
इसलिए संगम युग पर इस अनुभव को बढ़ाना है।
हम्म।
सर्व प्राप्तियों से आत्मा संपन्न रहे और संपूर्ण पावन पवित्र हो, तब भाग्यवान निश्चित दिखाई देगा कि भाग्यवान आत्मा है।
जी। हम्म।
तो हम सबका संगम युग पर बहुत बड़ा ये भाग्य है कि जो भगवान के संग रह करके, उनके साथ रह करके, उनके संग के रंग के प्रभाव के कारण मैं आत्मा संपूर्ण पावन बनती जा रही हूँ।
हम्म।
और जितनी पावन बनती जा रही हूँ उतना ये लाइट का क्राउन बादलों से बाहर आ जाएगा, चमकने लगेगा।
हम्म। जी।
अगर अप्राप्ति और अपवित्रता है तो ये क्राउन छिप जाएगा।
हम्म।
इसलिए प्राप्तियों से संपन्न इतनी सब प्राप्तियां जो हो रही हैं उनको हम रिवाइज करें, अंदर अंदर चिंतन में लाएं। तो जितना हम प्राप्ति संपन्न है उतना भाग्यवान है, और जितना परमात्मा से हमारा अटूट संबंध जुटा हुआ है उतना हमारा सुहाग कायम है।
और इसीलिए परमात्मा ने कहा कि सदा सुहागिन और सदा भागिन अर्थात भाग्यवान की निशानियां क्या हैं। अब तो सब बातें सामने रखते हुए स्वयं को चेक करो कि मैं कौन हूँ। बस अब आज हमने सदा सुहागिन की विभिन्न निशानियों को स्पष्टता से समझा और स्वयं को कैसे चेक करें उस विधि को भी समझा। बस अब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि सदा सुहाग की निशानी है मस्तक पर अविनाशी तिलक और भाग्य की निशानी है पवित्रता और परमात्मा से सर्व प्राप्तियाँ। परमात्मा ने कहा कि सदा सुहागिन वह जिसके कानों में सदा अनादि स्वर मन्मनाभव का गूंजता रहे और जो संकल्प मात्र भी किसी भी देहधारी मनुष्य आत्मा की लगाव व झुकाव में कभी ना आए। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा Email IDD है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में इन्हीं महावाक्यों को हम और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, सदा सुहागिन की निशानियां। उनके मन के बोल हैं, साथ रहेंगे, साथ जियेंगे, साथ मरेंगे। मुख में साजन की सूरत और सीरत समाई हुई होगी। एक श्वास भी साजन का साथ नहीं छोड़ते। कानों में अनादि महामंत्र मन्मनाभव का स्वर गूंजता रहेगा। संकल्प में भी किसी देहधारी के झुकाव में नहीं आएंगे। संपूर्ण प्योरिटी अर्थात मनसा में भी किसी एक विकार का अंश भी न हो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।